Hello guys welcome to my channel autism and music मैं हूँ komalthakur parenting and autistic child और आपका नाम क्या है?
मेरा नाम ArnavThakur है।
हाँ तो इनका नाम ArnavThakur है। और आज की जो एक्टिविटी है गाइस वो एक्चुअली लेफ़्ट राइट का कॉन्सेप्ट हम लोग बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं। और अगेन ये लेफ़्ट राइट का कॉन्सेप्ट समझाने में भी हेल्प करेगी। और अगेन जो बच्चे का अटेंशन है या listening स्किल है या जो इंस्ट्रक्शन फॉलोइंग की जो स्किल होती है वो भी इस एक्टिविटी से आप कवर कर पाओगे, यानी कि उसके ऊपर भी आप वर्क कर पाओगे। तो चलते हैं एक्टिविटी की तरफ। हेलो गाइस, तो ये सारा वो सामान है जो मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो ये यूजुअली हर घर में इजीली मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आपके पास कोई फ्लैश कार्ड्स हैं या कुछ भी हैं जिसको बच्चा आइडेंटिफाई करता है ईजिली और जिसका नेम उसको पता है, वो आप सब ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं। लेफ़्ट राइट का कॉन्सेप्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोग बच्चे के हैंड पे आर लिखेंगे, आर फॉर राइट यहाँ पे रखो, एंड एल फॉर लेफ्ट। तो ये आ, ऐसा करने से अर्नब में बहुत ही क्लियरली ये कॉन्सेप्ट आया था और बहुत ही ईजिली वो इस कॉन्सेप्ट के साथ थोड़ा रिलेट कर पा रहा था जब मैंने स्टार्टिंग में उसको ये चीज़ यूज़ की थी। तो अब मैं बोलूँगी कि कार्ड्स पे लिखने के बजाय बेटर है कि आप बच्चे के हैंड पे लिखो, तो एक बच्चे को विजुअल चला जाता है माइंड में, जो कि पूरी लाइफ के लिए उसके माइंड में ये रहेगा कि मेरा ये वाले हैंड में आर था तो ये मेरा राइट हैंड है और ये मेरा लेफ्ट हैंड है। तो एक तरह से हम लोग विजुअल दे रहे हैं बच्चे को, जिससे बच्चे के बच्चा जो है इसको मतलब याद रख सके कि कौन सा मेरा राइट हैंड है और कौन सा मेरा लेफ्ट है, लेफ्ट हैंड है। तो अब हम इसको साइड का कॉन्सेप्ट भी समझाएंगे साथ में। तो अभी देखो गाड़ी कहाँ रखा मम्मी ने?
वो गाड़ी राइट में रखा है।
हाँ, अभी देखो अर्नब अपने हैंड के ऊपर जो आर लिखा है उसकी हेल्प से वो बता रहा है कि कार जो है वो राइट साइड में है। गम, गम कहाँ पे रखा मम्मी ने?
राइट में।
हाँ, राइट में। कटोरी, कटोरी कहाँ पे रखा?
को कटोरी लेफ्ट हैंड में।
हाँ, हैंड नहीं बोलेंगे, कटोरी लेफ्ट साइड में। क्या बोलेंगे?
कटोरी लेफ्ट साइड में।
वो ज़्यादा बेटर है। स्पून कहाँ पे रखा हमने?
स्पून राइट में।
हाँ, राइट में रखा। ब्रश कहाँ पे रखा?
ब्रश लेफ्ट में।
हाँ, ब्रश लेफ्ट में रखा। सीजर,
फ्रीजर लेफ्ट में।
फॉर्क,
फोर्क राइट में रखा।
ओके, कंघी,
और कंघी राइट में रखा।
साबुन, साबुन कहाँ पे रखा?
लेफ्ट हैंड में।
ओके, क्रीम कहाँ पे रखा?
तो क्रीम लेफ्ट में रखा।
हाँ, गिलास कहाँ रखा?
गिलास राइट में।
हम्म, हाँ। तो इसी तरह से गाइस पहले आपको एक एक करके सारे ऑब्जेक्ट्स लेफ़्ट या राइट में रखने हैं और बच्चे को पूछना है। स्टार्टिंग में बच्चे को ये चीज़ पता नहीं होगी कि ये इसमें थोड़ा आपको टाइम लगेगा बच्चे को ये समझने में कि आर जो है वो राइट है, एल जो है लेफ़्ट है। इसके लिए आप थोड़ा सा टाइम लेंगे, बच्चे को बताएँगे। अल्फ़ाबेट अगर बच्चा जानता है तो वो ज़रूर रिलेट कर लेगा कि आर राइट है एंड एल लेफ़्ट है तो वो कर लेगा इस चीज़ को। तो इसके ऊपर पूरा स्पेलिंग आपको नहीं लिखना है, कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, ओनली आर ही लिखना है और एल लिखना है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, जब एक एक ऑब्जेक्ट आप लोग इस तरह से उठा के रखोगे, जब स्टार्टिंग वाला सेशन मैंने किया है तो उसमें बच्चा मेरे हैंड की मूवमेंट देख रहा है कि मेरा हैंड किस डायरेक्शन में जा रहा है जब मैं रखने जा रही हूँ। जब यहाँ पे रख रही हूँ तो मेरा हैंड लेफ्ट में, लेफ्ट की ओर जा रहा है, जब मैं राइट में रख रही हूँ तो मेरा हैंड राइट में जा रहा है, तो वो मूवमेंट भी बच्चे, बच्चा जो है वो उसको भी नोटिस करे। अभी मैं रैंडमली अर्नब को पूछूंगी कि आ, कौन से ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो कौन सी साइड में हैं। अपने हैंड ऐसे रखो और बताना है अभी। अभी मम्मी को बताओ कटोरी कहाँ पे रखी है?
तो कटोरी लेफ्ट में रखी है।
वेरी गुड। और आ, क्रीम कहाँ पे रखी है?
तो क्रीम लेफ्ट में रखी है।
हाँ। और फोन कहाँ पे है?
फोन राइट में है।
हाँ ओके। गिलास कहाँ पे है?
तो गिलास राइट में है।
हाँ अभी आप नोटिस करोगे गाइस। अच्छा बताओ साबुन कहाँ है?
साबुन लेफ्ट में है।
हाँ तो काफ़ी हद तक अर्नब अभी इंडिपेंडेंट हो चुका है, वो ज़्यादा टाइम हाथ पे अभी नहीं देखता है क्योंकि प्रैक्टिस हो गया है। सेकंड, तो अभी आइडेंटिफिकेशन भी आपको चेक करनी है और बच्चे को पूछ भी लेना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट क्या है, तो उसमें उसका वो भी प्रैक्टिस हो जाएगा। ये क्या है?
गम है।
तो गम आपको रखना है लेफ्ट साइड में।
लेफ्ट साइड में।
हाँ पकड़ो, गम लेफ्ट साइड में रख दो।
हाँ।
हाँ ओके, थोड़ा और ये साइड पे रख दो। हाँ एक्सट्रीम हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या है?
ये क्रीम है।
क्रीम है, तो क्रीम को भी लेफ्ट साइड में रखो।
क्रीम लेफ्ट साइड में।
हाँ क्या है?
ग्लास राइट।
हाँ गिलास राइट में रख दो।
हम्म
ये क्या है?
कटोरी।
कटोरी भी राइट में रखो।
हाँ,
तो मैं उसके हिसाब से नहीं चलूंगी कि एक बार राइट बोला एक बार लेफ्ट बोला, तो वो वो भी फिर पता नहीं वो समझेगा कि नहीं समझेगा, तो ये भी आपको चेक करना है। तो ये क्या है?
साबुन है।
हाँ साबुन लेफ्ट में रखो, पकड़ो।
हाँ, साबुन लेफ्ट में।
हाँ कंफ्यूजन हो रहा है अभी भी तुमको। अब देखो ब्रश, ये क्या है?
ब्रश।
हाँ तो ब्रश कहाँ पे रखोगे? राइट में।
राइट में।
हाँ तो इस तरह से आप देख रहे हो कि उसको अभी कंफर्म है। तो इसी तरह से हम लोग प्रैक्टिस करवाएंगे तो बहुत अच्छे से हो जाता है गाइज। और ये जो हैंड पे हम लोग लिखते हैं ना, बाद में अगर नहीं भी लिखा होगा और अगर अर्नब को मैं ये साइड बताऊंगी तो भी अर्नब उस चीज़ को अभी आ, आ, काफ़ी हद तक सही से कर लेता है, because ये विजुअल अच्छे से दिमाग में बैठ जाता है कि ये हैंड मेरा राइट है और ये मेरा लेफ्ट है। बजाय में जाओ बस।
और लेफ़्ट में जाओ। अब राइट में आ जाओ। राइट में राइट में, left left left, right, left हाँ लेफ़्ट हाँ right right, okay, right, okay, right. हाँ अभी आप देख रहे हो अर्नब अर्नब अभी हैंड पे नहीं देख रहा है वो। वो खुद से अभी उसके दिमाग में वो चीज़ बैठ गई है कि कौन सा लेफ़्ट डायरेक्शन है और राइट डायरेक्शन है। तो ये बहुत कम प्रैक्टिस में वो सीख गया इस चीज़ को। तो हैंड पे ज़रूर ट्राई करें आप लोग। में क्या रखा है?
सीजर।
हाँ सीजर। और राइट में क्या रखा है?
बॉटल।
हाँ बॉटल रखा है। ओके, लेफ़्ट में और क्या रखा है?
गाड़ी।
गाड़ी है। और राइट में क्या रखा है?
क्रीम।
हाँ क्रीम रखा है। तो अभी आप देख रहे हो बिल्कुल क्लियर हो चुका है ये राइट और लेफ़्ट का कॉन्सेप्ट उसको।